नमश्कार दोस्तों स्वागत है आपके अपने यूट्यूब पेनल दायक्यू ट्रेडर्स में दोस्तों आज के वीडियो में हम USD INR का मंतली एनलेसिस करेंगे अगस्त मंत की ट्रेडिंग हो चुकी है सेप्टेमबर मंत के लिए हम एनलेसिस करेंगे और जानेंगे USD INR का आग कर सकते हैं यह वीडियो एजुकेशनल परपस के लिए रेकॉर्ड की जा रही है आपके प्रॉफिट लॉस या किसी भी पोजिशन के लिए हम रेस्पॉंसिबल नहीं होंगे तो दोस्तों हम अपना अनलेसिस शुरू करते हैं और हम जानने की कोशिश करते हैं कि USD INR में नीचे की तरफ आया, USD INR लगबग 1.5 रुप्या नीचे आया, 1.5 रुप्या नीचे आने के साथ साथ दोस्तों, पुट राइटर्स की हालत काफी खराब रही और पुट राइटर्स ने लॉस भी बुक किया, उन पुट राइटर्स में मैं भी एक शामिल हूँ दोस्तों, डेफिनेटली मैंने भी पुट में लॉस बुक किया, और कॉल्स में उतना मेरा रिकवरी नहीं हो पाया, तो मैं नेट नेट लॉस में इस वीक रहा, ये मैं आपको अपडेट करना चाहूँगा, क्योंकि कुछ लोग बोलते हैं कि मैं केवल ऐनलेसिस दे रहा हूँ और जानेंगे कि आगे की क्या पोजिशन हो सकती है, आगे की क्या मूवमेंट हो सकती है, तो जैसा हम जानते हैं कि पिछले हफ़ते में एक वाइल्ड मूव आया था और ये स्टी आयनर 75 से, 75 से नीचे आया, तो दोस्तों मैं हमेशा पहले भी आपको एक बात बताता रहा भी टूपता है, तो एक बड़ी केंडल के साथ विद वॉल्यूम टूपता है, तो दोस्तों ये एक बड़ी केंडल बनी थी विद वॉल्यूम 24 तारी को, जिसने इस 74.5 के इस लेवल के इंपोर्टन सपोर्ट को तोड़ दिया था, तो इंपोर्टन सपोर्टने के बाद द support टूटने का मतलब दोस्तो यही होता है जैसा कि मैं अपना example देना चाहूंगा कि मान लीजिए हम put writers हैं और हमने support create किया है तो support टूटने का मतलब होता है कि हम किसी भी भाव में किसी भी value में अपनी put को close करना चाहते हैं इस तरह की candle से हम भचना चाहते हैं तो दोस्तो इस तरह की candles sellers के द्वारा नहीं बनाई जाती इस तरह की candles unwinding जो existing positions player होते हैं उनकी position close की वज़े से ये candle इतनी बड़ी नीचे की तरफ बनती है इसलिए हमेशा जब भी support या resistance के level टूटते हैं तो आपने देखा होगा एक बड़ी candle बनती है तो वो बड़ी candle दोस्तो अन्वाइंडिंग या covering की वज़े से बनती है क्योंकि players अपनी positions को close करते हैं तो दोस्तो इसके बाद हम बात कर लेते हैं कि जो ये support टूटने के बाद मैंने इसमें कुछ technicals इस बार add किये हैं अपने analysis में वो technicals में आपको बताना चाहूंगा कि मैंने moving average 5 period का closing basis पर 13 moving average closing basis पर और bollinger band 20 periods का इसमें add किया है इसके साथ साथ दोस्तों हम directional movement देखने के लिए DMI directional movement indicator या ADX का use कर रहे हैं तो दोस्तों हम ये देख रहे हैं हम ये देखना चाह रहे हैं कि daily hourly chart ये लगाया है मैं daily दिखा देता हम आपको daily chart में आप देखेंगे दोस्तों bollinger band squeeze चल रहा था bollinger band squeeze होने के बाद अभी इस बड़ी candle के बाद bollinger band wide होना शुरू हो गया नीचे की तरफ movement शुरू हो गया है इसके साथ साथ दोस्तों आप एक ही जोर observe कीजेगा जब भी इस तरह के move आते हैं जैसे ये bollinger band से बाहर गया ये मैंने bollinger band की अपनी एक writing की थी कुछ 6-8 महीने पहले उसमें मैंने बताया था कि जब भी कोई भी candle bollinger band से बाहर जाती है बोलिंजर band से कोई भी candle बाहर जाएगी तो उस candle को या तो breakout देके वो बहारी बहार trade करती रहेगी अगर वो इसके high को test नहीं कर पा रही है जैसे इसके low को test नहीं कर पा रही है जैसे कि ये candle इसके low को test नहीं कर पाई करती है यह एक तरह का magnet का काम करती है चाहे सपोर्ट हो चाहे रेजिस्टेंस हो एक बार यहां आके यह जरूर रुकेगी और ऐसा ही हमने देखा कि यहां यह बोलेंजर बैंड कि यह जो candle आई यह इस पांच यह में तक आई और उसके बाद फिर से इसने नीचे की तरफ को यह negative line उपर की तरफ ले जाएगी यानि कि यह momentum अभी थोड़ा नीचे की तरफ जा सकता है तो दोस्तों यह strong momentum हमें 5 EMA भी confirm करता है जब तक यह trading 5 EMA के नीचे daily basis पर होती रहेगी यह strong bearish trend में रहेगा इसको neutral होने के लिए या बोलेंजर बैंड को normal होने के लिए इस candle को 13 EMA को test करना पड़ेगा 13 EMA के पास इसे आना पड़ेगा तो दोस्तों यह daily daily chart में में मेरा analysis है hourly chart में मैं आपको बता देता हूँ hourly chart में भी आप same pattern देख रहे हैं कि यह पांच EMA के नीचे अभी तक candle trade कर रही है दोस्तों hourly chart में इसे mid bollinger यानि 20 MA के पास इसे आना पड़ेगा तो हम जो भी इसका recent इस consolidation का जो भी low रहेगा हम उस लो को support मानके नीचे की तरफ हम put rights कर सकते हैं या protection के साथ put rights कर सकते हैं तो दोस्तों अभी अगर अभी अगर यह falling falling movement में यदि हम exact support दूनने की कोशिश करेंगे तो वो थोड़ा मुश्किल हो जाएगा क्योंकि अभी 74.6 के around resistance support break करके नीचे आया है तो एक नया support बनाने में अभी time लग सकता है तो हमें देखना होगा कि नया support कहां इमर्ज होता है लेकिन हम data के point of view से या data की मदद से हम जानने की कोशिश करेंगे कि USD INR नीचे की तरफ कहां तक आ सकता है और support formation की एक जो मेरी style है वो मैंने आपको बता दी कि hourly chart पे कम से कम यह 20 EMA के आसपास आ जाए 13 EMA के ऊपर trade करे Bollinger Band को थोड़ा सा neutral करे और यह जो DI है DI को थोड़ा सा यह DI दोस्तों उपर की तरफ जाएगी अभी यह ADX उपर की तरफ जाएगी और ADX को फिर यह smooth करना शुरू कर देगा जब यह ADX को smooth करना शुरू कर देगा तो वही हमारा time होगा वही हमारा phase होगा जहां हम समझ जाए हैं क्योंकि मंतली है मंतली अनलेसिस है और मंतली अनलेसिस के point of view से हम डेटा एक बार देख लेते हैं तो दोस्तों एक चीज observation मैंने इस बार की है जो मेरे लिए भी नहीं थी तो मैं उसके लिए उस बात को मैं जादा widely share नहीं कर पाया लेकिन मैंने observation में जरूर देखा था कि जो भी closing होती है जो भी open interest होता है futures का वो 15 लाग के around trade करता रहता है up to last week लेकिन इस बार क्या हुआ था ये open interest जो 15 लाग के around था ये नीचे की तरफ अपने आप आना शुरू हो गया था 12 लाग तक आ गया था 21 सगस्त आप देख सकते हैं डेटा में तो दोस्तों इसका मतलब ये था इसका अनुमान ये निकाला जा सकता था कि जो long position है वो widely close कर दी गई 15 लाग के जो 12 लाग 11 लाग में आया तो 3-4 लाग की long positions को widely close करके next month के rollover में उन्हें short में convert कर दिया होगा तो ये definitely positions का change over किया गय दोस्तों अभी के data में देख लेते हैं अभी के data में अगर हम rollover का data देखेंगे हम इस बार 16 लाग के round से ट्रेडिंग शुरू कर रहे हैं cumulative open interest 19 लाग के round है तो वह ये अभी ठीक है इसमें कोई सब्सक्राइब कर सकते हैं और दोस्तों अगर हम अभी का data देखें तो अभी अन्वाइंडिंग हमें नजर आती है 16 लाग से अन्वाइंडिंग होई है कुछ open interest की लेकिन cumulative में भी अभी नॉर्मल चल रहा है डेटा दोस्तों cumulative में डेटा 22 लाग से उपर यदि एक से दो हफ सब्सक्राइब कर सकते हैं इसके बाद दोस्तों options में हम options में analysis कर लेते हैं दोस्तों शीट में किया गया है मैंने मंतली को ऊपर यहां shift कर दिया है weekly को नहीं क्योंकि मैं weekly अब ट्रैक नहीं करता हूं मंतली का data ट्रैक कर रहा हूं मंतली के data में आप देखेंगे तो दो दिन में जो अगले महिने का contract trade हुआ है उसमें सबसे ज़्यादा call side में open interest अभी चल रहा है 75.5 की strike पे 75 की strike भी अच्छा open interest है put side में दोस्तो 73 की strike पे 1,30,000 का open interest अभी build up चल रहा है इसी के साथ साथ second highest open interest put side में 74 पर चल रहा है लेकिन change in open interest की आप बात करेंगे तो change in open interest put side में 71 पर सबसे highest change हुआ है और put side में change in open interest second highest 73.5 पर बना है दोस्तो इसके साथ अब premium की बात करेंगे trading सबसे ज़्यादा active trading कहा हुई है तो वो आपको दो strike पर नजर आ रहा है जो कि 74 की strike है call and put और 73.5 की strike है और put side में आपको 73 की put में भी trading नजर आ रहा है that means की 73 का level अभी के लिए एक important level नजर आता है तो 73 के level को हम एक बार देख लेते हैं दोस्तो 73 के level में अभी 23,000 open interest build up करके 1,30,000 में put को पहुचाया गया है जिसका VWAP अभी 20 पैसे चल रहा है और 73 की call में open interest add किया गया है 29,000 के around और ये 1,15,000 तक इसे पहुचाया गया है तो दोस्तो 73 का level अभी के लिए important है मैं आपको option chain में एक बार और clarity से सारा बता देता हूं सारा दिखा देता हूं तो दोस्तो 73 के level में आप देखिए सबसे highest combined open interest call और put का combined open interest जो की similar भी है जैसे 73 की strike में similar open interest 1,32,000, 1,14,000 और combined भी सबसे जादा है यदि आप किनी भी strike straddle में किसी भी strike का open interest compare करेंगे तो 73 में अभी सबसे जादा combined और similar open interest चल रहा है तो दोस्तो 73 के level का जो भी sum होगा वो हमारा अभी immediate support और resistance के levels होंगे ये जो 73 की straddle की value है 73 के straddle की value बहुत important है माइने रखती है और इसी की territory में अभी USD INR trade करेगा तो दोस्तो 7 अगर ये यहाँ stable होता है तो मैं एक बार को 73 का straddle भी trade कर सकता हूँ तो इसलिए मैं आपको ये data बता रहा था यह option chain में और अगर आप देखे 71 में आप 71 की put में अगर open interest build up हुआ है तो दोस्तो ये केवल long किया गया हुआ है और इन positions को hedge के लिए long लिया गया होगा तो इस तरीके से हम इस data को देख सकते हैं तो दोस्तो अगर मैं consolidate करूँ अपनी बातों को तो हमें option chain के data के point of view से 73 के level पर अभी हमें 73 के level पर support नजर आता है 73 के आसपास इसे रुखना चाहिए यहां इसको values को erode करना चाहिए हफता दो हफता भी यहां रुखता है तो वो 80-90 पैसे का जोड़ा 50-60 पैसे का रह जाएगा तो इसे उस level तक यहां रुखना चाहिए 73 के straddle की value को इसे absorb करना चाहिए और उसके साथ सा दोस्तो चार्ट की अगर हम formation देखते हैं तो चार्ट में अभी हमें free fall में कोई भी support नजर नहीं आता free fall में अभी हम support देखने की कोशिश करेंगे तो वो हमारा केवल एक assumption होगा तो हम कुछ technicals की मदद से जैसे मैंने यहां EMA और moving averages लगाए हैं और ADX का मैं point देख रहा हूँ तो इन technicals की मदद से हम एक बार को support find out कर सकते हैं तो दोस्तो मैं अपनी वीडियो को यहीं end करता हूं आप को यह कैसा लगा आप मुझे बताइएगा आप हमारे telegram पे भी हमें join कर सकते हैं जैसा कि हमारे कुछ दोस्तों ने बोला था telegram channel बनाने को उसका link मैंने दे क्या है link मैं नीके description में दे दूँगा आप हमें mail कर सकते हैं दायक्यू ट्रेडर एट जी मेल डॉट कॉम आप हमें फोलो कर सकते हैं अड़रेट एक्यू ट्रेडर थैंक्यू दोस्तों